नमस्कार दोस्त स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज मैं आपके लिए जो वशीकरन लेके आई हूं वो इतना सरल और इतना प्रचंड है कि आप सोचेंगे कि सर्फ ऐसे भी वशीकरन हो सकता है इतना सरल बिना किसी सामगरी से सर्फ एक मंत्र के मा होगा जो सर्फ अपने आप में इतना प्रचंड है कि सर्फ जब आप उसका सिम्रन करेंगे उस मंत्र का जाप करेंगे तो सामने वाला व्यक्ति आपका हो जाएगा कभी सोचा है आपने कि ऐसा भी हो सकता है बिना किसी सामगरी से क्योंकि सब कहते हैं वशीकरन बिना सामग को सकते हैं क्यूंकि हमारी माताएं बहने कई पुरुषाय ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम सामगरी उकत्वित नहीं कर सकते हैं आपसे हो कनी आपीछ या सकते हम कहीं बाहर नहीं allezब्रा कि मैं तो हमएं वस्यक्रे Along के आवशानका है और हमें उस स्थिरी को सुधानने के लिए एक वशी करन की अवशकता है इसके बिना हमारी घर की स्थिती सुधान नहीं सकती क्योंकि बहुत बुरा लगता है जब अपने दूर हो जाते हैं घर में तो साथ रहते हैं लेकिन दिलों में दूरियां बहुत जादा बढ़ जाती ह है जी हां अगर इन ही दूरियों को आप कम करना चाहते हैं या आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो इपनी प्रेमिका से बहुत प्यार करते हैं लेकिन आपकी प्रेमिका किसी और की तरफ आकर्शित हो रही है और आप नहीं चाहते कि वो किसी और से बात भी करें वो ताउम्र कैसे कीज़ेगा और एक जाहते हैं किसी भी गलत मंशा से वशीकरन का प्रयोग नहीं कीज़ेगा इसलिए वशीकरन विधी को करने से पहले काई बार सोच समझ कर इस विधी को अपनाईएगा मैं आपसे बार बार ये कहूंगी और शीकरन का pressures에 पहला कि जब आप वशीकरन कभी आप जो है इस विधी को कर पाएंगे इस विधी का असर पूर्ण रूप से हो पाएगा तो आए समयना बर्बाद करते हुए मैं आपको बताती हूं कि सिर्फ एक मंत्र के माध्यम से कैसे आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं दोस्तों पूरा दिन व्यतीत करने के बाद शाम को रात को जब आप रात्री में सोने जाते हैं तो उस समय इस विधी को करना है और करना कैसे हैं आए बताते हैं आप इसनान करके साफ सवच्छ वस्त पहनकर इस दिन सोने जाए और सोने जाने से पहले जब आप अपने बैड़ पर अपने गद्दे पर जहां भी आप सोते हैं वहां पर बैठेंगे तो इस तरह आसल लगा कर एक पर बैठिये और अपने हिर्दे पर हाथ रखकर उस व्यक् 21 जाप करना है जैसे ही आप इस मंत्र का जाप करेंगे उसके बाद आप सो जाएंगे सुभा जब आप उठेंगे तो आप देखेंगे कि वो व्यक्ति किस तरह पागल हो रहा है आप से बात करने के लिए किस तरह सर्फ और सर्फ आप की सुनना चाहते हैं अगर कोई माता है त तो इस मंत्र को ध्यान पूर्वक सुनिए और मंत्र है ओम नमो भगवतेत मम वश्यम करू करू स्वाहा एक बार और मंत्र प्रताती है ध्यान से सुनिएगा ओम नमो भगवतेत मम वश्यम करू करू स्वाहा इस मंत्र का 21 बावजाप करना है व्यक्ति का नाम लेना है भात बहुत ध्यान से सुनिएगा कि हिवदय पे हाथ रख कर ये पूरी विधी करनी है कोई आपको देखे ना इस बात का भी ध्यान करना है अगर वशीगर्ण समझने में कोई समस्य आ रही है तो आप स्क्रिम पर ये गए नंबर पर कॉल करकर गुरू से बात कर सकते हैं नमस्कार थच्छ लेखे नाफ, भी बात कर दाने हैं तो आपको भीर्ण से सकते हैं समस्केरणाएगर्ण कर वां है कर दो आपको उलते हैं से स्क्रिम अगर्ण।